आज मैं चिकन टिका वेच समुसा बनाने जा रही हूँ चलिए बनाना शुरू करते हैं यह देखें मैंने आदा गिलो बोंदेश चिकन लिया है इस तरह मैंने इसके क्यूब बना कर दोकर अच्छे से पानी नितार कर लेंगे मैंने पाव किलो को भी लिये इसको इस तरह पतला पतला कट करके लेंगे तीन मैंने छोटे वाले गाजर लिये इसको भी लंबा लंबा मैंने इस तरह कट करके लिया है दो शिमला मिर्ची है इसको भी बारी कट करेंगे एक टीस्पून काली मिर्चो का पाउडर एक टीस्पून फर के चिली फ्लेक्स नमक लेंगे स्वादानुशा इस चिकन टिक का मसाला है इवरेसका लिया है मैंने एक टेबल स्पून फर के लिया है और एतीन टीस्पून हरा मसाला है अधराफ लसल मिर्ची का पेस्ट आधा हम चिकन में यूज करेंगे और आधा सबजी के साथ चलिए बनाना चुरू करते हैं सबसे पहले हम चिकन को मैरिनेट करेंगे यह देख बताना में भूल गई थी देड़ सो गिराम इसको धही लगेगा तो चलिए नमक डालेंगे नमक कम डालेंगे कि मसाले में भी नमक होता है और मैं थोड़ा सा फूट कलर डाला देड़ टीस्पून इसमें हम लोग हरा मसाला डालेंगे और दही दालेंगे यह वो टेस्टी बनता है समोसा इसको अच्छे से मिक्स करके लेंगे और इसको 10 से 15 मिनेट मैरिनेट होने रखेंगे इसके बाद इसको पका कर लेंगे अच्छे से मिक्स हो गया अभी मैं इसको 15 मिनेट के लिए छोड़ूंगी एक पैन में मैंने एक टीस्पून तेल लाला है तेल जाधा नहीं डालेंगे अब इसके अंदर चिकन को डालेंगे 15 मिनेट हो गया हमारी चिकन को सारे पीज डालेंगे सारे मसालों के साथ डालेंगे इसके बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा जब यह अच्छे फिगल जाएंगे तो इसके रेशे करके लेने अब चॉपर में भी कर सकते हैं हाथ से भी कर सकते हैं इसको डखक कर मिडियम फिल्म पर पकने देंगे दो से इन मिनट के बाद बाद चेक करेंगे उसको और इसमें पानी बिल्कुल नहीं डालना है चिकन का और रदय का पानी रिलीज होगा उसमें चिकन गल जाएगा अच्छे से अब इसको मैं डखकर दो-तीन मिनट के लिए फिलम पे चोड़ूंगी दो से तीन मिनट हो गए देखे चिकन ने कितना पाने रिलिस किया है इसी तरह चलाते वे इसको पका कर लेंगे चिकन अच्छे से गलना चाहिए और फिर सारा पानी ड्राय करके लेंगे पास से साथ मिनट और लगेगे इसको पकने के लिए धक कर इसको पकने छोड़ते हैं इसका पानी ड्राय होना शुरू हो गया अब चिकन भी अच्छे से गल चुका है इसको इसी तरह देगे तोड़कर आप देख सकते हैं अब इसी तरह इसको रेशे रेशे करके लेंगे तो चोटे पीस चाहिए तो आप चोटे पीस रख सकते हैं इसको अच्छे से ड्राय करके लेते हैं और फिर निकार कर इसको ठंडा करेंगे और इसके चोटे पीस बनाएंगे अब मैं इसको निकालूंगी और ठंडा करने रखेंगे तब तक हम लोग सबजियों को थोड़ा भून कर लेंगे इते की चिकन निकाल लिया मैंने अब सेम पैन लिया मैंने उसमें एक ती स्पून मैंने तेल डाला है अब ये हरा मसारा डालेंगे और इसको एक मिनट भून कर लेंगे इसमें ज्यादा तेल की जरूरत नहीं क्योंकि समुशे को फ्राइ करना है और जो चिकन टिकाम ने बनाया है इसमें बहुत अच्छी खुश्बू आ रही है इसको हाई फ्लेम पे फ्राइ करके ले दें हरा मसाल हमारा फ्राइ हो गया इसमें गाजर डालेंगे इसको भून कर लेंगे हाई फ्लेम पे रखना है इसको ज्यादा पकाना नहीं है इसी बूनना है थोड़ा सा कच्छा पन निकालने के लिए क्रंची अच्छे लगेंगे ज्यादा कल जाएंगे तो उच्छा नहीं लगेगा इसको एक मिनट छलाएंगे इस तरह गाजर थोड़े हाड रहती है इसके लिए गाजर को पहले डालेंगे और हम लगों थोड़े देर बात डालेंगे इसको एक मिनट वुलने बनाक। अब चिकन मैंने मुझे बनाएं jak serious रूकुष recognize जिदुर डालेंगे तो ज्यादे अच्छा dessa आता है पार बच्स के अब आपको के साथ दने हुऩ में आप साथ दालेंगे तो बच्चे ही खाएंगे हुआ कि इसको मियन करेंगे। जा wildly किया धाक। कि जालेंगे, उसके बाद सारे मसाले डालेंगे, यह देके सबजी आमारी फोड़ी गल चुकी है, आप इसमे नमक डालेंगे, स्वाधा नुसार, चिली फ्लेंक डालेंगे, आप अपने टेस्ट की साब से मिर्ची अगरा ले लो, काली मिर्ची का पाउडर डालेंगे, गरम मसा सबजियों में अच्छे से मिलना चाहिए मसालों का फ्लेवर आना चाहिए अब मैंने ग्यास का फ्लेवर किया है मैंने जादा गलनी नहीं आग देख सकते हैं सबजी जादा गली नहीं है अब इसके अंदर चिकन डालेंगे कि डाला है कि अच्छे से सब्ब्स करके लिए एक चोपर में थोड़ा से गुंबा कर लिया है मोटा मोटा ही अब इसके करेंगे और अच्छे से सब मिक्स करके लेंगे इदिके चिकन और सब्जिया मैंने अच्छे से मिक्स करके ली नमक आप चेक कर सकते हैं अपनी हिसाब से नमक डालो यह हो गया है अब ग्यास का फ्लेम बन करेंगे और इसको ठंडा होने देंगे फिर हम समुसा बनाएंगे अब इसमें मैं हारा दन्या डारी हूँ इसको अच्छे से ठंडा करके फिर ही समुसा में बरना है इसको अभी ठंडा होने देते इदे के समुसे के फिलिंग आमारी ठंडी हो चुकी है अब हम मैं आपको समूसा बनाना बताऊंगी जो मैंने समूसा पट्टी बनाई थी वह ही लिए और उसके लिए मैंने एक टेबल से मैदा लेके इसका इस तरह से गोल बना कर लेंगे ताके आसानी से चिपक जाए अब इसको इस तरह फोल करेंगे और इधर मैदे का बेटर लगाएंगे मैंने फिलिंग जादा बनाई है क्योंकि मैं समूसे बना कर फ्रीज करने वाली हूं इसके लिए मैंने जादा बनाया है और थोड़े से मैंने बना कर फ्रीजर में रख दिये यह आप लोगों को बताने के लिए यह पॉकिट बन गया यह आसान तरीका है आप इसके अंदर फिलिंग डालेंगे आपको जितनी चाहिए आप डाल सकते है कि मैं दो चमच डा रहा है इसको इस तरह दबाएंगे ताके आसानी से बंद हो जाए और इधर भी लगा कर लेंगे और आपको अगर समुसे फिरीज करने है तो इस तरह से बना कर आप एक प्लेट में लगा कर पहले एक दो गंटे फिरीज में रखो जब अच्छे से सेट हो जाए कड़क हो जाए तो कोई भी जिबलोग बैग या डब्बे में भरकर रख सकते हैं यह देके हमारा समुसा बन के तयार हो गए अब मैं इसको आपको फ्राय करके बताती हूं तेल गरम हो गया है अब इसमें समुसे फ्राय करते हैं जैसे तेल गरम हो जाएगा इसको लो फिलम पे मिडियम फिलम पे इसको फ्राय करेंगे ताकि अच्छे से क्रिस्पी हो जाए अच्छे से गोल्डन होने अब देख सकते हैं, अब इसको में निकालूँगी और गर्मा गरम सौफ करेंगे यह देखे हमारा चिकन टिका समुसा बनके तयार है यह बहुत मज़ेदार एक दिम किस्पी बना है आप लोग यह रेसिपी ज़रू ट्राय करना रमजान में यह बहुत मज़ेदार अगर आपको मेरे रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करो, शेर करो, सब्क्राइब करो, अलाह आफीज